नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका drishti IAS के इन फोकस प्रोग्राम में। मेरा नाम है मनीष। जेंडर बजटिंग उस प्रकार की व्यवस्था है जिसके अंतर्गत महिलाओं को विकास की मुख्य धारा में शामिल करने का प्रयास किया जाता है। ये महिला सशक्तिकरण का एक महत्वपूर्ण उपकरण है ताकि नीति निर्माण और बजटीय आवंटन के माध्यम से महिलाओं के विकास को पुरुषों के समान ही बल प्रदान किया जा सके। जेंडर बजट 2024-25 में महिलाओं के विकास को किस प्रकार से आगे बढ़ाने का प्रयास किया गया है, आज हम इन फोकस के प्रोग्राम में इसके संपूर्ण परिप्रेक्ष्य को समझेंगे। सबसे पहले देखते हैं कि इस पूरे टॉपिक के अंतर्गत हमारी चर्चा की सामान्य पक्ष क्या रहने वाले हैं। सबसे पहले उस खबर को जानना है जिसके कारण ये पूरा टॉपिक चर्चा में है। इसके बाद देखेंगे कि जेंडर बजट 2024-25 में किस प्रकार से वृद्धि की गई है और इस वृद्धि के कारण क्या है। क्या कहीं पर हमें ओवर रिपोर्टिंग और अंडर रिपोर्टिंग के भी साक्ष्य देखने को मिलते हैं, उसको भी उदाहरणों सहित समझने का प्रयास करेंगे और फिर देखेंगे कि किस प्रकार से जेंडर बजट में वृद्धि से महिला सशक्तिकरण की एक पृष्ठभूमि का निर्माण होता है और अगर कहीं पर कमी है तो उसको कहां पर सुधारे जाने की आवश्यकता है, यानी आगे की राह पर बात होगी। अंत में आपके लिए एक अभ्यास प्रश्न होगा जिसका उत्तर आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके देना होगा। ये जो पूरा विषय है यूपीएससी की मुख्य परीक्षा के सामान्य अध्ययन प्रश्न पत्र 3 से जुड़ता है। भारतीय अर्थव्यवस्था जैसे खंडों से जोड़ करके आप इसे देख सकते हैं क्योंकि इसमें जेंडर बजट की बात हो रही है। हम आगे बढ़े इससे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए और बेल आइकन दबाइए ताकि हमारे सभी प्रोग्राम का नोटिफिकेशन आपको मिल सके, इन प्रोग्राम से आप जुड़ सके, इनका लाभ उठा सके। साथ ही इन सभी प्रोग्राम की पीडीएफ फाइल आपको इन फोकस drishti IAS के टेलीग्राम चैनल पर उपलब्ध कराई जा रही है। डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर जाकर आप पीडीएफ फाइल डाउनलोड कर सकते हैं। तो सबसे पहले खबर को विस्तार से जानते हैं और खबर यही है कि वित्त मंत्री की हाल ही की बजट घोषणाओं में महिला सशक्तिकरण को प्राथमिकता प्रदान की गई है, यानी महिलाओं से संबंधित जो महत्वपूर्ण योजनाएं हैं उनके लिए बजटीय आवंटन में महत्वपूर्ण वृद्धि देखने को मिलती है। जैसे महिला समर्थक कार्यक्रमों को महत्वपूर्ण रूप से बढ़ावा दिया गया है और जो बजट आवंटन महिला समर्थक योजनाओं के लिए किया गया है वो 3 लाख करोड़ रुपए से अधिक का हो गया है। वित्त मंत्री का जो Gender Budget Statement है उसके माध्यम से हमें पता चलता है कि 2024-25 में पहली बार जेंडर बजट सकल घरेलू उत्पाद अनुमान के 1% तक पहुंच गया है। किसके 1% तक पहुंच गया है? सकल घरेलू उत्पाद GDP अनुमान के 1% तक पहुंच गया है। जब हम Gender Budget Statement की बात करते हैं तो इसको ध्यान में रखा जाना चाहिए कि Gender Budget Statement भारतीय बजट में सबसे पहले वर्ष 2005 में शामिल किया गया था, 2005-6 के बजट में शामिल किया गया था। और Gender Budget Statement में दो भाग शामिल किए गए थे, पार्ट ए और पार्ट बी, यानी भाग ए और भाग बी। भाग ए में ऐसी योजनाओं को शामिल किया गया था जिनका 100% आवंटन पूरी तरह से महिला लक्षित योजनाओं के अंतर्गत किया जाता है, यानी इसमें महिला विशिष्ट योजनाएं शामिल होती हैं और इसका 100% आवंटन जो है वो महिलाओं के पर ही केंद्रित होता है। पार्ट बी में ऐसी योजनाएं शामिल होती हैं, ऐसी महिला समर्थक योजनाएं शामिल होती हैं जिनमें कम से कम 30% आवंटन महिलाओं के लिए होता है। तो ये दो योजनाएं शामिल, दो भाग शामिल किए गए थे Gender Budget Statement में वर्ष 2005-6 में। हाल ही में जेंडर बजट में पूरी एक वृद्धि देखने को मिलती है और इस वृद्धि के कई कारण हैं। तो सबसे पहले हम इस वृद्धि के कारणों पर बात करेंगे। वृद्धि किस तरह से देखने को मिलती है, जैसे महिला समर्थक योजनाओं के लिए बजट आवंटन का जो हिस्सा है वो वर्ष 2024-25 के कुल बजट व्यय का लगभग 6.8% हो गया है, जो सामान्य से पांच सामान्य जो 5% का आवंटन रहता था उससे काफी वृद्धि को प्रदर्शित करता है। इसका मतलब क्या हुआ, अभी हमने सकल घरेलू उत्पाद अनुमान का 1% हो गया है, लेकिन जो बजट आवंटन है उस बजट आवंटन का जो कुल बजट व्यय का लगभग बजट आवंटन का जो हिस्सा है वो वर्ष 2024-25 में महिला समर्थक योजनाओं के लिए 6.8% हो गया है और जो सामान्य रूप से 5% के बराबर रहता है, तो ये वृद्धि को प्रदर्शित करता है। ये वृद्धि क्यों हुई है? इस वृद्धि का कारण यह है कि अभी हमने चर्चा की थी कि 2005-6 में जब पहली बार बजट स्टेटमेंट, लैंगिक आधारित बजट स्टेटमेंट यानी जेंडर बेस्ड बजट स्टेटमेंट प्रस्तुत किया गया तो उसमें पार्ट ए और पार्ट बी शामिल किया गया था। अब क्या हुआ कि पार्ट सी की भी शुरुआत हो गई है और पार्ट सी में किन योजनाओं को शामिल किया गया है, किन नई श्रेणी को की रिपोर्टिंग शामिल की गई है, ऐसी योजनाएं जहां पर महिलाओं के लिए 30% से कम बजट आवंटन किया जाता है उनकी भी एक नई श्रेणी बन गई है। जैसे भाग सी में 30% से कम आवंटन वाली महिला समर्थक योजनाएं शामिल होगी और इसके उदाहरण के रूप में हम देख सकते हैं कि कृषि क्षेत्र में पीएम प्रधानमंत्री किसान योजना को 15,000 करोड़ रुपए के परिव्यय के साथ भाग सी में रिपोर्ट किया गया है और इस कार्यक्रम का कुल परिव्यय 25% के बराबर है। इस कार्यक्रम के कुल परिव्यय का ये 15,000 करोड़ रुपए जो है ये 25% के बराबर है और इसको इसीलिए भाग सी में रिपोर्ट किया गया है। इस प्रकार से आप देख सकते हैं कि अगर इसको भाग सी में रिपोर्ट किया गया है तो एक वृद्धि महिला समर्थक योजनाओं के अंतर्गत आपको देखने को मिलेगी। साथ ही वृद्धि का एक महत्वपूर्ण कारण है कि जो पार्ट ए है उसके भी बजट आवंटन में महत्वपूर्ण रूप से वृद्धि हुई है। बजट अनुमान 2023-24 के बाद से इसका जो हिस्सा है वो कुल जेंडर बजट स्टेटमेंट आवंटन के पाँच, पंद्रह से सत्रह प्रतिशत से बढ़कर लगभग चालीस प्रतिशत हो गया है। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि पहले भाग ए के लिए सामान्यतः बजट आवंटन का जो लैंगिक आधारित बजट आवंटन होता था उसका केवल पंद्रह से सत्रह प्रतिशत ही आवंटन होता था और अब ये आवंटन चालीस प्रतिशत बढ़ गया है। और भाग ए में कौन सी योजनाएं शामिल हैं? जो पूरी तरह से महिला समर्थक योजनाएं हैं, महिला विशिष्ट योजनाएं हैं, जिनका पूरा का पूरा खर्च महिलाओं पर ही लक्षित होता है, केंद्रित होता है। और इसने भी इस प्रतिशत को बढ़ा गया, बढ़, बढ़ा दिया है, जो कि छह दशमलव आठ प्रतिशत हो गया है। अब हम एक नक्शे के माध्यम से, एक मैप ग्राफ के माध्यम से समझने का प्रयास करते हैं। जैसे आप देख सकते हैं कि भाग ए के लिए लगातार पिछले कुछ सालों में आवंटन बेहद ज्यादा बढ़ा है। भाग ए के साथ भाग ए की पार्ट ए की योजनाओं के अंतर्गत तो ये आवंटन बढ़ा ही है, साथ ही पार्ट ए का जो टोटल जेंडर बजट के परिप्रेक्ष्य में आवंटन है प्रतिशत के अंतर्गत वो भी बढ़ा है। जैसे आप देख सकते हैं कि वर्ष दो हज़ार तेईस-चौबीस में जेंडर बजट का लगभग चालीस प्रतिशत हिस्सा पार्ट ए के अंतर्गत खर्च किया गया है। इसी तरह से आप देख सकते हैं कि वर्ष दो हज़ार चौबीस-पच्चीस में भी ये जो प्रतिशत है ये लगभग पैंतीस प्रतिशत बैठता है, जो कि ओवरऑल जेंडर बजटिंग के अंतर्गत होने वाले व्यय के प्रतिशत को सामान्य तौर से बढ़ा देता है। इस वृद्धि का एक और महत्वपूर्ण कारण है कि कई योजनाओं का पुनर्वर्गीकरण किया गया है और पुनर्वर्गीकरण करके उनकी श्रेणी में परिवर्तन किया गया है। जैसे Pradhan Mantri Awas Yojana के अंतर्गत हम देख सकते हैं कि पहले इसको भाग बी में यानी पार्ट बी में शामिल किया जाता था और पार्ट बी में कौन सी योजनाएं होती हैं जो तीस से नब्बे प्रतिशत जिनका हिस्सा महिला विशिष्ट वित्त पोषण का होता है, यानी तीस प्रतिशत से अधिक आवंटन अगर आप महिला केंद्रित करते हैं तो ऐसी योजनाओं को पार्ट बी के अंतर्गत Gender Budget Statement में शामिल किया जाता था। अब इसको Pradhan Mantri Awas Yojana का जो आवंटन है ये पूरी तरह से भाग ए यानी पार्ट ए में रिपोर्ट किया गया है। जैसे दो हज़ार चौबीस-पच्चीस का जो बजट एस्टिमेट है उसमें अस्सी हजार छह सौ सत्तर करोड़ रुपए का आवंटन किया गया है और इसको पार्ट ए में प्रस्तुत किया गया है, महिला समर्थक योजनाओं के अंतर्गत इसको रिपोर्ट किया गया है। तो इसने भी आवंटन की राशि को बढ़ा दिया है, जिसके अंतर्गत हमें देखने को मिलता है कि महिला आवंटन में एक महत्वपूर्ण वृद्धि हुई है। लेकिन इस आवंटन को इसके अंतर्गत पुनर्वर्गीकृत तो कर दिया गया, लेकिन ये कई प्रकार के सवाल भी खड़ा करता है, क्योंकि क्या Pradhan Mantri Awas Yojana का संपूर्ण हिस्सा महिलाओं को ही फायदा पहुंचाता है, वो किसी प्रकार से पुरुषों पर केंद्रित नहीं है? इस पर भी एक बड़ा सवाल है और इसीलिए इसकी रिपोर्टिंग की सटीकता पर सवाल खड़े हो रहे हैं, इसकी आलोचना भी हो रही है। इसलिए सबसे पहले हम ये भी देख लेते हैं कि किस प्रकार से हमें इस योजना बजटीय आवंटन के अंतर्गत जो जेंडर बेस्ड बजटीय आवंटन है उसके अंतर्गत हमें ओवर रिपोर्टिंग और अंडर रिपोर्टिंग के उदाहरण देखने को मिलते हैं। जैसे ओवर रिपोर्टिंग का एक महत्वपूर्ण उदाहरण है प्रधानमंत्री रोजगार सृजन कार्यक्रम। इसका उद्देश्य क्या है इस योजना का? गैर कृषि क्षेत्र में सूक्ष्म व्यवसाय स्थापित करने में उद्यमियों की सहायता करना। Gender Budget Statement ने प्रधानमंत्री रोजगार सृजन कार्यक्रम को 920 करोड़ रुपए का आवंटन किया है, जो कि कुल आवंटन का लगभग 40% की आवंटन है। लेकिन इस तरह को, इस तरह की चीजों को Gender Budget Statement के अंतर्गत शामिल करने, रिपोर्ट करने के अंतर्गत कोई भी स्पष्टीकरण नहीं दिया गया है, क्योंकि प्रधानमंत्री रोजगार सृजन का कार्यक्रम, रोजगार सृजन कार्यक्रम का संपूर्ण हिस्सा महिलाओं को ही फायदा पहुंचाता है, इसका कोई स्पष्टीकरण नहीं दिया गया है। तो ये ओवर रिपोर्टिंग का एक महत्वपूर्ण उदाहरण है। इसी तरह से कई जगहों पर हमें अंडर रिपोर्टिंग भी देखने को मिलती है, जैसे राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन के लिए पूरा आवंटन Gender Budget Statement के भाग ए में दर्शाया गया है और भाग ए में दर्शाए जाने का ये पहला उदाहरण है, लेकिन इसका 100% जो हिस्सा है वो महिलाओं और लड़कियों के लिए ही समर्पित है। तकनीकी रूप से ये बात बिल्कुल सही है, यानी इसको पहले से ही भाग ए में शामिल कर दिया जाना चाहिए था। राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन के अंतर्गत जो खर्च हो रहा है इसको पहले से ही भाग ए में दर्शाया जाना चाहिए था, लेकिन इसकी अंडर रिपोर्टिंग हुई और इसको भाग ए में नहीं दर्शाया गया। तो आपको ओवर रिपोर्टिंग और अंडर रिपोर्टिंग दोनों के उदाहरण देखने को मिलेगा और इसलिए इसके अंतर्गत महत्वपूर्ण सुधार करने की आवश्यकता है और इसीलिए हम आगे की राह पर बात करेंगे। जैसे आगे की राह में यही है कि भविष्य में स्पष्टीकरण संबंधी चीजों को शामिल किया जाना चाहिए। कोई चीज पार्ट ए, पार्ट बी और पार्ट सी में शामिल क्यों होनी हो रही है, क्या उस योजना का पूरी तरह से लाभ महिलाओं को ही मिलता है, इन सारी चीजों के स्पष्टीकरण के साथ ही किसी चीज को, किसी आवंटन को पार्ट ए, पार्ट बी और पार्ट सी का हिस्सा बनाया जाना चाहिए, ताकि इसके पूरे लेखा, लेखांकन में, इसके पूरे ऑडिट में सुविधा हो और सरकारी कार्यक्रमों को बेहतर तरीके से लिंग आधारित परिणाम प्राप्त करने में आसानी हो। इसी तरह से Gender Budget Statement अभी भी वैज्ञानिक और व्यवस्थित दृष्टिकोण का अभाव देखने को मिलता है, तो इसको और ज्यादा व्यवस्थित बनाए जाने की आवश्यकता है ताकि वास्तविक व्यय के माध्यम से महिलाओं के विकास को पुरुषों के समान सुनिश्चित करने का प्रयास किया जा सके। एक लिंग आधारित दृष्टिकोण के माध्यम से अर्थव्यवस्था को पूरी तरह से लिंग संवेदनशील बना करके महिलाओं को भी अर्थव्यवस्था में संपूर्ण भागीदारी की पृष्ठभूमि का निर्माण करना चाहिए और यही आगे की राह भी होनी चाहिए। अंत में इससे संबंधित एक प्रश्न भी देख लेते हैं। प्रश्न क्या है? Gender Budget Statement के अनुसार 2024-25 के लिए कुल बजट व्यय का कितना प्रतिशत महिला समर्थक योजनाओं के लिए आवंटित किया गया है? आपको Gender Budget Statement के अनुसार बताना है और ये बताना है कि कुल बजट व्यय का कितना प्रतिशत महिला समर्थक योजनाओं के लिए आवंटित किया गया है। आपके ऑप्शंस क्या है? ऑप्शन है एक प्रतिशत, तीन प्रतिशत, पांच प्रतिशत या छह दशमलव आठ प्रतिशत। इस प्रश्न का उत्तर आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर दीजिए। फिर से एक नए सेशन में आपसे मुलाकात होगी। धन्यवाद।
डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।